हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि हम एग्जिस्टिंग Group Policy ऑब्जेक्ट्स को अपने Active Directory इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि डोमेन्स के ऊपर, ओयूज के ऊपर और साइट्स के ऊपर कैसे Link करते हैं। तो इसके लिए मैं group policy management console open करता हूं, उसके लिए स्टार्ट पे क्लिक करता हूं, एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स पे जाता हूं और यहाँ से Group Policy Management कंसोल को ओपन करता हूं। या फिर जैसे कि आपको पहले भी बताया था, एक कमांड है gpmc.msc, उससे भी group policy management console open किया जा सकता है। तो इसको क्लिक करते हैं तो हमारा group policy management console open हो गया है। इसमें आपको पहले फॉरेस्ट को एक्सपेंड करना है, फिर डोमेन्स को एक्सपेंड करना है। यहाँ पे जितने भी डोमेन्स होंगे आपके फॉरेस्ट में वो आपको दिखाई देंगे। तो हमारे यहाँ पे एक ही Domain है king.jst और वो आपको दिख रहा है। और इसके बाद Group Policy ऑब्जेक्ट्स, तो जितने भी Group Policy ऑब्जेक्ट्स हैं वो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। अगर आप इनमें से कोई Group Policy Object कहीं पे भी Link करना चाहते हैं तो आप Link कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे ये टेस्ट पॉल है और टेस्ट पॉल को मैं Link करना चाहता हूं अपने Active Directory ऑब्जेक्ट्स के साथ, तो चलिए इसको देखते हैं। मान लीजिए कि ये OU है, हमारा सेल्स OU, और इसके साथ एक GPO पहले से ही लिंक्ड है। अगर आप एक और GPO इसको Link करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे Link एंड एग्जिस्टिंग GPO करेंगे और जिस GPO को Link करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे टेस्ट डॉट GPO भी आ गया। अब यही टेस्ट डॉट GPO मान लीजिए आप किसी कारण से पूरे Domain पे लगाना चाहते हैं, कोई ऐसी पॉलिसी है जो आप पूरे Domain के ऊपर देना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप Domain को राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है Link एंड एग्जिस्टिंग GPO, इसको भी क्लिक करके देखिए यहाँ पे भी टेस्ट पॉल आ रहा है। आप इसको सिलेक्ट कीजिए तो देखिए टेस्ट पॉल दोनों जगह पे यानी कि पूरे Domain पे और सेल्स OU के ऊपर भी अप्लाई हो गया है, इनके साथ Link हो गया है। अब इसकी ऊपर जो हम जो पॉलिसीज हम लगाएंगे वो इस OU पे और Domain पे भी लगेगी। देखिए वैसे तो इसका कोई लॉजिक नहीं है क्योंकि Domain पे अगर वो लग गई तो वो सेल्स OU पे तो ऑटोमेटिकली लग जाएंगे, लेकिन कभी कभी ऐसा हो सकता है कि हम अपने एनवायरनमेंट में दो OUs के ऊपर एक ही जैसी पॉलिसी लगाना चाहते हैं जो पैरेलल में होते हैं, हायरार्की में नहीं होते हैं, यानी कि जैसे ये सेल्स है और ये अकाउंट्स है और इस अकाउंट के ऊपर भी आप ये पॉलिसी लगाना चाहते हैं तो आप इसको जस्ट राइट क्लिक करेंगे और इसके ऊपर आप Link करने देंगे एग्जिस्टिंग GPO को। तो देखिए ये एक ही पॉलिसी है जो कि हमारे Group Policy ऑब्जेक्ट्स में क्रिएटेड है, लेकिन हमने उसको अपने Active Directory में Domain पे भी हम उसको Link कर सकते हैं, OUs के ऊपर भी Link कर सकते हैं और एक ही पॉलिसी मल्टीपल लोकेशन के ऊपर भी Linking की जा सकती है। हम किसी भी पॉलिसी को क्लिक करके, जैसे कि टेस्ट पॉल को क्लिक करते हैं और यहाँ पे उसका देखिए एक ऑप्शन है, एक टैब है स्कोप्स नाम से और उसके लिंक्स दिए हुए हैं। तो लिंक्स में वो पॉलिसी जहां जहां पे भी लगी होती है, जहां जहां पे भी Link होती है, वो लोकेशन आपको दिखा देती है। तो जैसे कि टेस्ट पॉल आपके अकाउंट्स OU में आपके सामने लगाई है, सेल्स OU पे लगी हुई है और पूरे के पूरे Domain के ऊपर भी लगी हुई है। तो हम ये भी चेक कर सकते हैं कि एक GPO कहाँ कहाँ पे लिंक्ड है उस GPO को क्लिक करके। इसके बाद चलिए सीखते हैं कि हम एक GPO को साइट्स के साथ कैसे Link करते हैं। तो उसके लिए फॉरेस्ट Domain, आपका Domain, यहाँ पे है साइट्स, देखिए ये ब्लैंक दिखा रहा है, साइट्स को राइट क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन है शो साइट। तो देखिए यहाँ पे आ रहा है डिफॉल्ट फर्स्ट साइट नेम, क्योंकि यही अकेली साइट है, इसको क्लिक करते हैं और ओके प्रेस कर देते हैं। अब आप अपने डिफॉल्ट फर्स्ट साइट नेम को राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे भी ऑप्शन होती है Link एन एग्जिस्टिंग GPO. तो इसको क्लिक करके जो भी आप पॉलिसी लगाना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कीजिए और ओके पे प्रेस कीजिए। तो इस वीडियो में हमने जाना कि हम कैसे Group Policy Objects को अपने Active Directory इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि डोमेन्स पे, OUs पे और साइट्स के साथ Link कर सकते हैं और एक पर्टिकुलर GPO को क्लिक करके ये भी देख सकते हैं कि वो कहां-कहां पे लिंक्ड हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.